बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम हाजिर हैं आप लोगों के पास लेक्चर नंबर टू के साथ, और इस लेक्चर में हम क्या-क्या समझने वाले हैं, देखने वाले हैं, उसके लिए let's move to the white board और जो आपके सामने ही है जी। आज हम इस लेक्चर नंबर टू में, मैं लिख दूँ यहाँ पे कि आज हम इसका लेक्चर नंबर टू ले रहे हैं, तो इस लेक्चर नंबर टू में हम क्या-क्या ऑब्जर्व करेंगे। नंबर वन कि what are the probable structures of the virus, क्या क्या हो चीज़ें हो सकती हैं वायरस के अंदर। और मैंने आप लोगों की सहूलत के लिए लिख भी दिया, जनरल जनरल सी बातें करेंगे इसमें हम लोग। फिर हम देखेंगे कि हमारे पास डिफरेंट टाइप के साइजेस और उसकी थोड़ी सी एक आउटलाइन मैंने ड्रॉ की है। Again for my convenience and your convenience take it as what flash card. और फिर हम देखेंगे स्टूडेंट्स में different types of shapes of the bacterium, right. So let's start with the structure. अब अगर हम स्टूडेंट्स structure की बात कर रहे हैं, कौन सा structure? General structure of bacterium. तो हमें पता चलेगा स्टूडेंट्स के कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सारे bacterium में कॉमन है। मिसाल के तौर पे अगर मैं बात करूं सेल वॉल की, सेल मेम्ब्रेन की, राइट, साइटोप्लाज्म की, सिंगल सर्कुलर डीएनए की या क्रोमोसोम की, राइट, या फिर मैं बात करूं आप लोगों के साथ राइबोसोम्स की, तो ये चीज़ें तमाम किस्म के बैक्टीरिया में प्रेजेंट है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो तमाम बैक्टीरिया में प्रेजेंट नहीं भी होती, वो स्पेसिफिक किस्म के बैक्टीरिया में प्रेजेंट होती हैं। उनमें से क्या-क्या चीज़ शामिल हो सकती है? Means extra achievements of the bacteria during the course of evolution. उनमें से हो सकता है स्टूडेंट्स एक what capsule. बहुत से ऐसे bacterium हैं जो अपने गिर्द कैप्सूल बनाने की सलाहियत रखते हैं और उन्होंने during the course of evolution ये एक और फीचर अडेप्ट कर लिया। फिर मेरे पास कुछ ऐसे bacterium भी डेवलप हुए कि जिन्होंने सेल वॉल के ऊपर कैप्सूल बनाई और कैप्सूल के ऊपर एक स्लाइमिक लेयर भी चढ़ा ली, राइट। तो they have got what a slime over their capsule, mean to say ये कैप्सूल रफ भी हो सकते हैं और कैप्सूल स्लाइमी भी हो सकते हैं। फिर उसके अलावा बहुत से bacterium ने क्या डेवलप कर लिए, डिफरेंट किस्म के फ्लैजेला। और फ्लैजेला का मतलब है मेरे पास एक ऐसा structure कि जो यूज़ होता है during what for the locomotion. फिर उसके बाद बैक्टीरिया ने डेवलप किए सेक्स ऑर्गन्स, जिनमें से एक का नाम होता है पाइलाई। बहुत से बहुत से लोग इसे पिली भी बोलते हैं, लेकिन मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी के प्रोनाउंसिएशन के मुताबिक ये पाइलाई है, राइट। तो ये जो हमारे पास पाइलाई ऑर्गन है ये एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है और ये जेनेटिक मटेरियल को एक्सचेंज करने में हेल्प कर रहा होता है। फिर इसके अलावा bacterium, बहुत से बैक्टीरिया ने फीचर डेवलप किया कि they can make fimbria, right. अब इसके बारे में भी डिफरेंट किस्म की you can say postulates है, लेकिन बहरहाल इनका ताल्लुक भी किसी तौर से दो बैक्टीरिया के आपस में कम्युनिकेशन के साथ है और इसे हम क्या बोलते हैं, फिम्ब्रिया। और फिम्ब्रिया को अगर आप आम ज़बान में कोई लफ्ज़ कहना चाहें तो हम लोग इसे झालर कह सकते हैं कि बैक्टीरिया अपने गिर्द कोई झालर नुमा चीज़ डेवलप कर लेते हैं। लेस नहीं है ये, जो कपड़ों को लगती है लेस वो नहीं है, ये वो लेस लेस ही होती है, ये झालर है। That is that is much more looser lace, right. जब वो अटैच होगी तो बहुत लूज से लेस बन जाएगी। तो ये कुछ एडवांस फीचर्स हैं और ये मेरे पास कुछ बेसिक फीचर्स हैं जो कि bacteria to bacteria and species to species vary करते रहते हैं। So let's move to the next point. और नेक्स्ट पॉइंट मेरे पास क्या है स्टूडेंट, Size. और Size के एतबार से हम आपको जो इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी इम्पार्ट कर चुके हैं वो ये है कि 0.1 माइक्रोमीटर से लेकर 600 माइक्रोमीटर तक भी बैक्टीरिया हो सकते हैं, राइट। तो 0.1 माइक्रोमीटर से लेकर 600 माइक्रोमीटर तक का bacterium हो सकता है। अब आप ये इमेजिन करें कि 0. मतलब 1 का मतलब है 1 ओवर टेन, यानी कि ये 1 से भी 1 माइक्रोमीटर से भी 10 टाइम छोटा है और बड़ा देखें कितना है, 600 माइक्रोमीटर। फिर आगे हमारे पास इसकी डिफरेंट वैरायटीज हैं। मिसाल के तौर पे कि बहुत से ऐसे बैक्टीरिया हैं जो बहुत छोटे हैं और उनका जो Size है वो 100 नैनोमीटर से लेकर 200 नैनोमीटर तक है। और आपको पता है स्टूडेंट्स माइक्रोमीटर क्या होता है, 10 raise to the power minus six, ये होता है आ, किसके बराबर, एक माइक्रोमीटर के बराबर होता है। लेकिन 10 raise to the power minus nine nanometer के बराबर होता है, यानी कि ये उससे भी हजार गुना छोटा है, एन एम नैनोमीटर, राइट, हजार गुना, इससे भी हजार गुना छोटा है, राइट। तो ये हमारे पास 100 नैनोमीटर से लेकर 200 नैनोमीटर तक होते हैं। आप जरा गौर से देखें तो ये जो Size है ये किसका Size है? Bacterium का। और अगर आप इसे कंपेयर करें लार्जेस्ट वायरस से, तो लार्जेस्ट वायरस इससे बड़ा है। इट मींस कि smallest bacterium is smaller than the largest virus. आपको मेरी बात समझ आई कि जो सबसे छोटा bacterium है वो सबसे बड़े वायरस से भी छोटा होता है। You got the point. अब इस पर्टिकुलर, अ, बैक्टीरिया का ताल्लुक किस जीनस के साथ है? तो आंसर इज जीनस है इसकी mycoplasma. I should write with capital M because ये जीनस है। तो माइकोप्लाज्मा ये एक ऐसी जीनस है कि जिसके अंदर बड़े अजीब गरीब और यूनिक किस्म के यू कैन से बैक्टीरिया पाए जाते हैं। माइकोप्लाज्मा ही वो जीनस है कि जिसके बाहर सेल वॉल भी नहीं प्रेजेंट होती, और ये वही मशहूर ज़माना जीनस है कि जो दुनिया की एक बदनाम ज़माना डिजीज़ कॉज कर चुकी है, जिसे हम लोग टीबी के नाम से जानते हैं, राइट। तो कंपैरिजन हम ऑलरेडी आप लोगों के सामने कर चुके हैं कि इसका कंपैरिजन ये है कि ये सबसे छोटा bacterium सबसे बड़े वायरस से भी छोटा होता है। लिख देते हैं आप लोगों के लिए कि smallest bacterium, smallest bacterium is smaller than largest viruses, right. अब हम अंडरस्टैंड करने वाले हैं एक और exception. और exception मेरे पास क्या है स्टूडेंट्स? लार्जेस्ट बैक्टीरिया। अब ये जो मेरे पास लार्जेस्ट बैक्टीरिया है इसका Size आप नोट करें 600 नैनोमीटर से लेकर 800 नैनोमीटर तक है, राइट। और अगर मैं इसकी अकरेंस की बात करूं तो ये कहां अकर करता है स्टूडेंट्स? ये अकर करता है एक फिश के अंदर जिसका नाम है सर्जन फिश, राइट। और इसके अंदर जो bacterium पाया जाता है दुनिया का सबसे बड़ा, उस bacterium का नाम है एप्यूलोपाइसम, एप्यूलोपाइसम फिशलसोनी, राइट। ये जो bacterium है स्टूडेंट्स एप्यूलोपाइसम फिशलसोनी, ये सर्जन फिश में पाया जाता है और इसका जो Size है वो 600 नैनोमीटर तक है।
अब इसके बारे में भी मैंने आप लोगों को एक कंपैरिजन देना है। वो कंपैरिजन क्या है स्टूडेंट्स, कि बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात यह है कि जो हमारा लार्जेस्ट bacterium है, लार्जेस्ट bacterium ये बड़ा है, लार्जेस्ट bacterium इज बिगर, बड़ा है देन एन एवरेज यूकैरियोटिक सेल। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि ये आप लोगों के एवरेज सेल से, आप लोगों के, मैंने बोला था कि यू आप अपने मॉडर्न, मॉडर्न कंसिडर करते हैं, तो आप लोगों के मॉडर्न सेल से ये वाला bacterium बड़ा है। तो इमेजिन करें कि Size के लिहाज से कितनी डाइवर्सिटी है मेरे पास, कि सबसे छोटा वायरस सबसे बड़े वायरस से छोटा है और सबसे जो बड़ा bacterium है वो हमारे सेल से भी बड़ा है। So you, so, uh, diversified, you can say what sizes are there. And now we want to discuss the next thing. और वो नेक्स्ट थिंग स्टूडेंट्स मेरे पास क्या है, Shape. अब इसमें भी पहले हम आप लोगों से जनरल बात करेंगे। तो जनरल, जनरलिटी के लिहाज से मेरे पास बैक्टीरिया की तीन शेप्स हैं। Generally there are three shapes. उनमें से एक को हम बोलते हैं रॉड लाइक, रॉड लाइक यानी कि अगर मैं उनकी कोई Shape ड्रॉ करूंगा तो वो कुछ इस तरह की होगी, रॉड लाइक, और इन्हें हम नाम देते हैं बेसिलाई, और इसका प्लूरल है वो bacillus, right. Ball like, something like it, ball like, और इन्हें हम लोग नाम देते हैं कोकाई, और बहुत से लोग इसे कॉक्सी भी बोलते हैं, अगेन अप टू यू, दोनों यूज होते हैं। And last one are spring like, और जो स्प्रिंग लाइक bacterium है they are something like it, और अगर मैं मोर अप्रोप्रिएटली ड्रॉ करूं तो they are something like it. ये जो स्प्रिंग लाइक bacterium है उन्हें हम नाम देते हैं स्टूडेंट स्पाइरेलम, स्पाइरेलम और स्प्रिंग लाइक, राइट। लेकिन हमारे पास Shape के लिहाज से वेरिएशंस भी हैं। Still again there is a great diversity, और वो जो ग्रेट डाइवर्सिटी में एक्सेप्शंस हैं उनको हम नेक्स्ट कॉलम में स्टडी करते हैं।
हम कंटिन्यू कर रहे हैं स्टूडेंट्स शेप्स, और हम शेप्स की exception को स्टडी करने वाले। आप लोगों की बुक में ये शेप्स वाले आर्टिकल में नेक्स्ट पेज के बिल्कुल टॉप पे डायग्राम्स गिवन हैं कि ऐसा भी हो सकता है कि जो bacterium है ये स्टॉक्ड हो, यानी कि उसके साथ एक साइड में ऑफ शूट लगी हो, शाख लगी हो, तो इस किस्म की Shape को हम लोग स्टॉक्ड का नाम देते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि ये bacterium फिलामेंटस हो, मीन्स लंबे लंबे हों। आपको पता है फिलामेंट का मतलब है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो लंबाई में बहुत ज़्यादा है और चौड़ाई में कम है, उन्हें हम लोग नॉर्मली फिलामेंट्स का नाम बोल देते हैं, समथिंग लाइक इट। फिर ऐसा भी हो सकता है कि they may appear in the form of a sheath, ये किसी शीथ की फॉर्म में भी अपीयर हो सकते हैं, ये भी एक, ये, ये भी एक स्ट्रक्चरल exception है। फिर ऐसा भी हो सकता है कि मेरे पास ऐसे क्यूबिकल bacterium हो, मीन टू से कि जिनकी सारी साइड्स बराबर हैं, उन्हें हम लोग क्यूबिकल बैक्टीरिया भी बोलते हैं। सो अगेन हम कंक्लूड ये कर रहे हैं स्टूडेंट्स कि यहाँ पर भी हमारे पास Shape वाइज बहुत ज़्यादा वैरायटीज प्रेजेंट है, राइट। बहरहाल हम इनमें से जिसको डिटेल में स्टडी करेंगे वो क्या है students, bacilli rod like, ball like cocci और spring like mean spirillum. So we want to discuss what the habit of bacterium. अब हम लोग bacterium की हैबिट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। आदत क्या है? वो एक किसी ज़माने में गाना चला था, शायद आप में किसी ने सुना हो कि तन्हा तन्हा यहाँ है जीना, ये कोई बात है। तो बहुत से बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो तन्हा तन्हा रहते हैं, और अगर कोई bacterium तन्हा तन्हा रहे, समथिंग लाइक इट, बिल्कुल ऐसा रहे, या फिर कोई ऐसे एग्जिस्ट कर रहा हो मेरे पास bacterium, तो ऐसे bacterium को हम नाम देते हैं सॉलिटरी बैक्टीरिया। सॉलिटरी का मतलब है एग्जिस्टिंग इंडिपेंडेंटली, राइट। लेकिन बहुत से बैक्टीरिया ऐसे हैं कि जो दो के ग्रुप में रहते हैं। मिसाल के तौर पे ये मेरे पास एक bacterium था, यू, यू कैन अंडरस्टैंड कि ये कोकाई है, और मैंने इसको ऐसे कट कर दिया, ऐसे, जाहिर है ये बाइनरी फिशन के प्रोसेस से गुजरे और उसके रिजल्ट में ये कन्वर्ट हो गए दो डॉटर बैक्टीरिया में। लेकिन जब दो डॉटर बैक्टीरिया बन गए तो वो जुदा नहीं हुए, वो हमेशा ग्रुप ऑफ टू में रहे, something like it, one ball and the other ball. अब ये दो बैक्टीरिया साथ साथ रह रहे, अगर दो बैक्टीरिया साथ साथ मिलके रहें तो हम इनकी habit को डिप्लो के नाम से याद करते हैं। अगर ये दो बॉल्स हैं तो ये डिप्लोकोकाई हैं, और अगर ये दो रॉड्स हैं तो ये डिप्लोबैसिलाई। मीन टू से कि इनकी दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि ये डिप्लोकोकाई भी हो सकते हैं और ये डिप्लोबैसिलाई भी हो सकते हैं। स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट बात ये है कि आप लोगों ने यहाँ पे प्लेन ऑफ डिवीजन को बहुत गौर से देखना है। मिसाल के तौर पे इस वाले केस में तो जैसे मर्जी कट प्रोड्यूस हो bacterium इस तरह ही एग्जिस्ट करेंगे, लेकिन अगर ये हो आप लोगों के पास एक बेसिलस, तो ये ऐसे डिवाइड करें, फॉर एग्जांपल अगर at right angle to its length, अपनी लेंथ के नब्बे दर्जे के जाविये पे अगर डिवाइड हो तो इसके रिजल्ट में जो ऑर्गेनिज्म क्रिएट होगा जाहिर है वो इस तरह का होगा, और इसको हम लोग यही बोलते हैं व्हाट, डिप्लोबैसिलाई। राइट स्टूडेंट्स, अभी जो डिप्लोबैसिलाई है क्या ये इस पर्टिकुलर तरीके से भी डिवाइड कर सकता है? जरा गौर से देखिए, क्या डिप्लोबैसिलाई इस तरीके से डिवाइड कर सकता है? तो आंसर इज नो। यानी कि हमें इतने लंबे अरसे के रिसर्च के बाद कोई ऐसा पेयर ऑफ बेसिलाई नहीं मिला जो इस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा हो। इस फॉर्म वी कैन नॉट फाइंड, हम नहीं ढूंढ सके इसको। सो ये इस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। इसका मतलब है कि जो बेसिलाई हैं वो हमेशा हॉरिजॉन्टल, वर्टिकली डिवाइड करते हैं, हॉरिजॉन्टली डिवाइड नहीं करते। फिर अगर हम कंटिन्यू करें स्टूडेंट habit को, तो ऐसा भी हो सकता है कि bacterium रहे in a group of four. For example ये मेरे पास bacterium था एक, इसने डिवाइड किया ऐसे, तो उसके रिजल्ट में प्रोड्यूस हो गए ये और ये, राइट। और अगर अब ये डिवाइड करें इस, इस फॉर्म में ऐसे, mean at right angle to the first division, तो इससे मेरे पास बनेगा क्या, ग्रुप ऑफ फोर। ये पहले वाले थे और इनके ऊपर बन गए फॉर एग्जांपल दो और, डिवाइड हुआ, डिवाइड हुए ये, तो जो ओल्ड है वो नीचे रह गए, जो नए बने हैं वो ऊपर चले गए फॉर एग्जांपल। तो इस ग्रुप ऑफ फोर को बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड बोल रहा हूँ, जिसे मैं बोल रहा हूँ कोप्लेनर, कि वो एक ही प्लेन के ऊपर चार इकट्ठे एग्जिस्ट कर रहे हैं, इसे हम लोग नाम देते हैं स्टूडेंट्स व्हाट, टेट्राड।
राइट। और अब, अब हम करेंगे आज की आखिरी बात। आखिरी बात स्टूडेंट ये है कि अगर ये ग्रुप ऑफ टेट्राड फिर इसके एट राइट एंगल डिवाइड हो, मीन टू से ये मेरे पास फोर बॉल्स हो गए हैं। अगर आप मेरे हाथों की मूवमेंट अंडरस्टैंड करें, वन टू थ्री और फोर, और अब मैं इनको सेंटर से कट कर दूं चारों को इकट्ठा, तो क्या होगा स्टूडेंट्स, अब ये एट बॉल्स बन जाएंगे। लेकिन अब ये कोप्लेनर नहीं रहेंगे, इनकी एक और डायमेंशन डेवलप हो जाएगी, मींस थर्ड डायमेंशन डेवलप हो जाएगी, और उसके रिजल्ट में अब ये प्रोड्यूस होगा ऑर्गेनिज्म कुछ कुछ इस तरह से, one two three and four. For example ये वो वाले बैक्टीरिया हैं जो पहले एग्जिस्ट कर रहे थे, तो डिवाइड करने के बाद यहाँ पे डेवलप हो जाएंगे क्या स्टूडेंट्स, फोर नए bacterium से इसका ये बन के बना, इससे हमारे पास ये बना, और इसको तो हम शो नहीं कर सकते, और जो इससे बना वो ये था, और उसके रिजल्ट में अब ये मेरे पास एक टेट्राड बन गया है। You may see it something like it, ये now it is a three D structure. अब ये जो मेरे पास एक थ्री डी ग्रुप ऑफ एट बना है, इसे हम लोग नाम देते हैं sarcina. Sarcina, it is group of eight, right. और जो ग्रुप ऑफ एट है ये basically three D in its appearance. और इंपॉर्टेंट बात स्टूडेंट्स ये है कि सम टाइम ऐसे होता है कि ये जो मेरे पास बैक्टीरिया है जिसे हम पर्टिकुलरली कोकाई का नाम दे रहे हैं, ये keep on dividing in the same plane. Habit की बात है, इस तरह डिवाइड हुए दो बन गए, ये दोनों फिर इस तरह डिवाइड हुए तो फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स मेरे पास चार बन गए, ये एक दफा फिर डिवाइड हुए तो फिर क्या हुआ स्टूडेंट्स मेरे पास ग्रुप ऑफ एट बन गया, one two three four five six seven eight. अब ये वाले बैक्टीरिया एक स्ट्रैप की तरह से अरेंज है। स्ट्रैप से मुराद मेरे पास ये है कि जैसे घड़ी का मेरा स्ट्रैप है तो एक ही प्लेन पे होता है, तो इसे हम बोलते हैं स्टूडेंट्स व्हाट, स्ट्रेप्टोकोकाई और स्ट्रेप्टोबैसिलाई। तो स्ट्रेप्टो का मतलब है अरेंज्ड इन द लीनियर ऑर्डर, एक चेन की फॉर्म में अरेंज है, तो हम इसे बोलते हैं स्ट्रेप्टोकोकाई। स्ट्रेप्टो व्हाट, कोकाई। तो स्ट्रेप्टोकोकाई में there is a chain of what balls. और अगर हम एक और लास्ट कॉन्सेप्ट को देखें जरा, तो उस वाले केस में स्टूडेंट ये होता है कि बाज़ औक़ात जो खास तौर पे कोकाई हैं वो ब्लाइंडली, मैं वर्ड यूज कर रहा हूं उसके लिए आप लोगों की नज़र कर रहा हूं, अन्नेवा means in any dimension grow कर जाते हैं। मिसाल के तौर पे उसको यहाँ पर अंडरस्टैंड करते हैं, इस कॉन्सेप्ट को ऊपर लेके जा रहा हूँ मैं यहाँ से आप लोगों के लिए। ये bacterium था, इसमें यूं डिवाइड हुआ फॉर एग्जाम्पल, तो इसके डिवाइड होने से ये वाले दो सेल बन गए।
राइट। ये फिर डिवाइड हुए फॉर एग्जांपल, तो ये चार सेल बन गए। उसके बाद ये जो सेल था ये यूं डिवाइड हुआ और ये जो सेल है फॉर एग्जांपल ये भी यूं डिवाइड हो गया और उसके रिजल्ट में अब structure कुछ इस तरह की बन गई, राइट। और अगर ये कॉन्टिन्यूस डिवाइड करता है फॉर एग्जांपल ऐसे और ये डिवाइड करता है ऐसे, तो इसके रिजल्ट में ये दो सेल ऐसे बनेंगे और ये वाले दो सेल ज़ाहिर है ऐसे बन जाएंगे। अब अगर डिवीजन मेरे पास खास तौर पे एक ऐसी हो गई कि एसिमेट्रिकल, कोई तरतीब रही नहीं उसके अंदर, तो उससे मेरे पास जैसे अंगूर का गुच्छा होता है वैसे नेटवर्क एक जाल की तरह से बन जाएगा क्या, बंच ऑफ बैक्टीरिया, जिसे हम नाम देते हैं व्हाट, स्टेफिलोकोकाई। तो स्टेफी का मतलब होता है स्टूडेंट्स नेटवर्क। तो जो स्टेफिलोकोकाई बैक्टीरिया हैं वो उनकी habit क्या है कि वो बगैर किसी तरतीब के एसिमेट्रिकल वे में क्या करते रहते हैं, डिवाइड करते रहते हैं और बन जाता है व्हाट, स्टेफिलोकोकाई। तो हम लेक्चर पे कंक्लूड कर रहे हैं कि बैक्टीरिया हो सकते हैं तीन मेजर टाइप्स है, जिसमें से एक है बैसिलाई, एक है हमारे पास कोकाई और एक है मेरे पास स्पाइरिलम। अरेंजमेंट के लिहाज से, habit के लिहाज से जो मोस्ट डाइवर्स बैक्टीरिया नजर आते हैं हमें वो है कोकाई, बिकॉज कोकाई वर्टिकली भी डिवाइड कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टली भी डिवाइड कर सकते हैं और किसी खास तरतीब से भी डिवाइड कर सकते हैं और ब्लाइंडली भी डिवाइड कर सकते हैं। अगर एक ही तरतीब से डिवाइड होते रहे तो दे विल ईदर मेक डिप्लोकोकस और स्ट्रेप्टोकोकस, और अगर ये ब्लाइंडली डिवाइड हुए तो they will give rise to what, staphylococcus. लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि बैसिलाई हमेशा सिर्फ हॉरिजॉन्टली वर्टिकली डिवाइड करते हैं as at right angle to their length, और वो हमेशा स्ट्रेप्टोकोकस या स्ट्रेप्टोबैसिलाई और स्ट्रेप्टो और, अ, डिप्लोबैसिलाई बनाते हैं, राइट। डिप्लोबैसिलाई हो सकते हैं या फिर स्ट्रेप्टोबैसिलाई हो सकते हैं, यानी कि हमारे पास किसी भी सूरत में स्टेफिलोबैसिलाई बैक्टीरिया एग्जिस्ट नहीं करते, बिकॉज के स्टेफी का मतलब नेटवर्क है जो एबनॉर्मल डिवीजन से हो रहा होता है, और बैसिलाई बहुत ऑर्गेनाइज बैक्टीरिया जो हमेशा at right angle to their length divide करते हैं, राइट स्टूडेंट्स। और इसके बाद हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। So keep everything in your mind because every information is basically one mark, और ये वो मार्क हो सकता है जो आप लोगों को किसी मेडिकल कॉलेज में लेके जा सकता है। So keep everything in your mind, take very good care of yourself, bye bye.